क्लास थर्ड गुड़ मॉनिंग ओल आफ यू सब्जेक्ट बीएज चैप्टर फोर्थ गेम्स आर फंट ठीक है इबिएज का आपका फोर्ट चैप्टर है चैप्टर करने में आपका गेम्स आर फंट ठीक है इसमें अपने रीट करते हैं चैप्टर जरूरी आपके लिए आपके यह इसमें किसी भी टाइप से अपने आपके लिए entertain कर सकते, उसको हम क्या बोलते हैं recreation बोलते हैं, इतमें हम read करेंगे book में just as we need to have rest after long working hour हम जब बहुत time से work कर रहे होते हैं, तो हमारे लिए एक rest मिलना बहुत ज़्यादा क्या होता है, जरूरी होता है, हमारे लिए important होता है, we also need to have fun, हमारे लिए उसके बीच में fun करना भी जरूरी रहता है, this is called recreation, और इसको हम क्या बोलते हैं recreation बोलते हैं, for recreation, some people watch TV अब recreation की कुछ लोग क्या करते हैं television को देखते हैं, कुछ क्या करते हैं, magazines को read करते हैं और कुछ people ऐसे होते हैं, जो games खेलते हैं, ठीक, अब games कैसा भी हो सकता है, तो कुछ होते हैं, आपके indoor games, और कुछ होते हैं, आपके outdoor भी, यापके games के type होते हैं, याप आपने लेखा हुआ है, games are of two types, एक होता है आपका outdoor गेम्, second होता है आपका indoor games, ठीक है, the outdoor games are played outside the house, in the playground, जो outdoor games होते हैं, वो बैठ कर भी खेल सकते हैं इसे game क्या कहलाते हैं आपके indoor games कहलाते हैं outdoor game का example क्या HBL की क्या a cricket basketball, football यह सब किसके एक्जाम्पल है आपके outdoor game को और जो chess है, loot provision, snack and ladders यह सब क्या एकशाम्पल है अपके एंडोर game की example है ठीक है यहाँ पर आपको यहाँ चैप्टर में यही दिया हुआ है कि यूँ हमारे गेम्स हैं हमारे लिए क्यों important है हमारे recreation के लिए हमारे fun के लिए entertainment के लिए और उसमें आपके गेम्स के टाइप दियों कुछ होते हैं आउट्वर गेम और कुछ होते हैं इंडोर गेम ठीक है चैप्टर से उटा था था हमने आपको शॉट में explain कर दिया इसकी एक्साइब आपको send कर दिया आप लोग गर्स पर नोट बना के complete करें class third thank you all of you